Hello friends, welcome to Constance Mind. आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं PhD के ongoing Application Form तथा एक न्यू एप्लीकेशन है क्वालिफाइंग एंट्रेंस एग्जाम का, उसके बारे में। तो कुल 8 ongoing Application Form पर हम बात करेंगे। ये आठों स्टेट गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी तथा एक सेंट्रल यूनिवर्सिटी से है, ठीक है। अब इसमें सब्जेक्ट्स बहुत सारे हैं, आवेदन सभी लोग कर सकते हैं, अच्छी अच्छी यूनिवर्सिटी हैं, टॉप यूनिवर्सिटीज़ हैं और इसमें सभी इन्फॉर्मेशन को हम आपको ब्रीफली डिस्कस करेंगे। इस पर वीडियो ऑलरेडी बन चुकी है तो लास्ट डेट करीब है, तो इसलिए हम आपको जल्दी से इन सारी की एक रिवाइज्ड अपडेट दे देंगे, ठीक है। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा। और दोस्तों हमारे पास PhD Entrance exam के previous year question papers available हैं। लगभग सभी सब्जेक्ट का Research methodology के साथ पीडीएफ फॉर्मेट में क्वेश्चंस विद आंसर की अवेलेबल है, ऑफिशियल आंसर की के साथ है, तो इसे आप ले सकते हैं। ये पीडीएफ फॉर्मेट में आपको मिलेगा और ये सारे जो पेपर्स एंड आंसर्स हैं ये आपको आपके आने वाले एंट्रेंस एग्जाम PhD के, चाहे वो कॉमन एंट्रेंस एग्जाम हो, सभी में हेल्प करेगा, ठीक है। कॉमन एंट्रेंस टेस्ट के पेपर हमारे पास आ चुके हैं, हम इसको बहुत जल्दी अवेलेबल करने वाले हैं। तो दोस्तों ये है सबसे पहले जो कि अभी न्यू है, जिसका अभी वेबसाइट पर हमने अपडेट नहीं किया है। इसमें क्वालिफाइंग एंट्रेंस एग्जामिनेशन का एप्लीकेशन आया था, यानी कि ये आपका, अ, bhartidasan university से है। तो bhartidasan university जो है ये तमिलनाडु की एक स्टेट गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी है। ये PhD का पहले क्वालिफाइंग एंट्रेंस एग्जाम कराती है। इस एग्जाम को जो क्वालिफाई करता है फिर आने वाले PhD Admission के एप्लीकेशन में वो अप्लाई कर पाता है। तो ये क्वालिफाइंग एंट्रेंस एग्जाम का मतलब ये होता है कि आप इससे डायरेक्ट, अभी सीट वगैरह डिक्लेयर नहीं है, ये सारी सिर्फ आपको एक यूनिवर्सिटी का एंट्रेंस का सर्टिफिकेट दे देंगे कि आप आ-, आप आने वाले 2 साल के PhD Entrance exam में आवेदन कर सकते हैं, आपको फिर एग्जाम इस यूनिवर्सिटी में नहीं देना पड़ेगा, ठीक है। तो ये जो है इसका प्रॉस्पेक्टस हम आपको दिखाते हैं। इसमें जो स्टार्टिंग हुई थी 19 जनवरी से हुई थी, 9 फरवरी 2024 लास्ट डेट है। अगर ये लास्ट डेट बढ़ेगी तो आपको बता दिया जाएगा। और ऑनलाइन इसमें एग्जाम होगा 10 मार्च 2024 को ऑनलाइन एग्जाम होगा। 4 मार्च 2024 को आप ये हॉल टिकट यानी कि एडमिट कार्ड डाउनलोड कर पाएंगे, ठीक। तो ऑनलाइन मोड में एग्जाम भी देना है आपको, यहाँ पर सेंटर्स वगैरह नहीं जाने हैं कि सेंटर्स पे आपको जाना पड़ेगा। एप्लीकेशन फ़ी थोड़ा ज़्यादा है, यहाँ पर 2124 एप्लीकेशन फ़ी है, एस सी एस टी का 1416 है, ठीक है। तो हम आपको इसकी जो डिटेल्स हैं वो दिखा देते हैं। इसमें ये जो क्वालिफाइंग एंट्रेंस एग्जाम है इसमें कहा जा रहा है कि आवेदन सभी लोग कर सकते हैं जिनके पास पीजी डिग्री है, यानी कि जो पीजी क्वालिफाइड कैंडिडेट्स हैं वो आवेदन कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पर कहा जा रहा है कि जो कैंडिडेट्स नेट सेट क्वालिफाइड हैं विद इन 5 ईयर्स, मतलब 5 साल के अंदर वाले जो नेट सेट क्वालिफाइंग कैंडिडेट्स हैं उनको आवेदन करने की जरूरत नहीं है, वो एंट्रेंस एग्जामिनेशन से एग्जाम्प्ट होने वाले हैं। तो जब इनको डायरेक्ट एडमिशन मिल जाता है तो इन्हें ज़रूरत नहीं है कि ये एग्जाम ये दें, ठीक है। ये ओनली पीजी कैंडिडेट्स के लिए है। अब यहाँ पर जो सब्जेक्ट्स अवेलेबल हैं उसे आप देख सकते हैं, arts, science, language, commerce, management के कितने सब्जेक्ट्स हैं। तो आर्ट्स में कुल 11 सब्जेक्ट्स हैं और साइंस में आप देखेंगे तो यहाँ पर कुल जो सब्जेक्ट्स हैं वो 25 हैं और सभी आप देख लीजिएगा। लैंग्वेज में यहाँ पर 5 है, कॉमर्स है, मैनेजमेंट है और इंटरनेशनल बिजनेस है, ठीक है। तो इन सब में आप आवेदन कर सकते हैं, इतने सब्जेक्ट्स हैं। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, आपका मास्टर्स होना चाहिए, 50% S C S T O B C का है, पी डब्ल्यू डी का है और 55% मार्क्स जो है ऑल अदर कैटेगरी के कैंडिडेट्स का, ठीक है। अदर स्टेट वाले इसमें जो है वो जनरल में ही काउंट होंगे, उनको रिजर्वेशन का लाभ नहीं मिलता है, ठीक है। एडमिशन का प्रोसीजर बता दिया गया कैसे है। इसमें जो एडमिशन का प्रोसीजर है कि entrance test with weightage 70% and 30% interview का रहता है, ठीक है। यहाँ पर एंट्रेंस एग्जाम जो क्वालिफाइंग है इसमें यह भी कहा गया है कि जो भी कैंडिडेट फाइनल ईयर पीजी या सेमेस्टर में है वो भी अप्लाई कर सकते हैं, यानी कि अपीयरिंग कैंडिडेट्स भी यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं।
एडमी एप्लीकेशन ऑनलाइन आप फिल कर सकते हैं, ये लिंक यहाँ पर ये दिया गया है, इस लिंक से आवेदन कर सकते हैं। और यहाँ पर जो पैटर्न्स है क्वेश्चन पेपर के, म-, 50 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे, 100 मार्क्स के ये होंगे, 75 मिनट का आपको टाइम मिलेगा, ठीक है। सिलेबस आपका पीजी सब्जेक्ट से ही होता है, तो आप इस यूनिवर्सिटी का सिलेबस भी देख सकते हैं। ये आप अपने इंटरनेट से कैमरा फैसिलिटी वाले डिवाइस से यानी लैपटॉप, साइबर कैफे से, जहाँ से आप चाहें दे सकते हैं। तो ये थी डिटेल्स इसकी, साइट का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। और अब हम बात करेंगे जो हमारी वेबसाइट पर ongoing Application Form अटैच हुए हैं यानी कि अपडेट हुए हैं उसे। तो पहले है मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी, तेलंगाना स्टेट में है, ये सेंट्रल गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी है। 25 जनवरी को एप्लीकेशन स्टार्ट हुआ था। ये पार्ट टाइम के लिए एप्लीकेशन है, पार्ट टाइम यानी कि जो कि वर्किंग प्रोफेशनल या एम्प्लॉयज़ हैं उनके लिए, ठीक। इसमें 100 सीट है, 10 सब्जेक्ट्स हैं, 8 मार्च को एग्जाम होगा और 18 फरवरी 2024 लास्ट डेट है, ठीक है। तो सेंट्रल यूनिवर्सिटी में अभी एक ही ये था। अब स्टेट यूनिवर्सिटी की बात करते हैं तो स्टेट यूनिवर्सिटी में सबसे पहले राजीव गांधी टेक्नोलॉजी यूनिवर्सिटी है, भोपाल, मध्य प्रदेश में। इसमें 1 फरवरी को एप्लीकेशन स्टार्ट हुआ है अभी हाल में ही और 840 प्लस सीट है, 16 सब्जेक्ट, 7 रिसर्च सेंटर्स है, ठीक है। 20-21 मार्च को एग्जाम होगा। फेलोशिप भी अवेलेबल है यहाँ पर और एग्जाम्पशन भी अवेलेबल है। यहाँ पर जो एप्लीकेशन है वो 1200 रुपये एप्लीकेशन फ़ी है, लास्ट डेट 2 मार्च तक है। कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी हरियाणा, इसमें 3 फरवरी को एप्लीकेशन स्टार्ट हुआ है और एक सौ उनसठ सीट 28 सब्जेक्ट्स में है। ये एंट्रेंस एग्जाम 20 फरवरी को लेंगे और ये एंट्रेंस एग्जाम के थ्रू ही एडमिशन है क्योंकि ये सेकंड राउंड का है, इसका फर्स्ट राउंड का हो चुका है जो कि एग्जाम कैटेगरी का था। तो एप्लीकेशन फ़ी 1200 है, लास्ट डेट 12 फरवरी तक है, ठीक। फिर है अगली university Jawaharlal technology university of Hyderabad, ये तेलंगाना स्टेट की दूसरी यूनिवर्सिटी है जो अभी हम बता रहे हैं। इसमें भी पार्ट टाइम एप्लीकेशन है, 23 जनवरी 2024 को स्टार्ट हुआ है और लास्ट डेट इसकी 24 फरवरी 2024 है। अगली यूनिवर्सिटी है प्रेसिडेंसी यूनिवर्सिटी कोलकाता। ये जो प्रेसिडेंसी यूनिवर्सिटी है ये भी अच्छी खासी यूनिवर्सिटी है और स्टेट गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी है, ये वेस्ट बंगाल कोलकाता में है। 31 जनवरी को स्टार्ट हुआ था और लास्ट डेट 18 फरवरी तक है, ठीक है। इसमें जो 200 सीट हैं और 15 सब्जेक्ट्स हैं, ठीक है, आप इसे देख सकते हैं। और ये एंट्रेंस एग्जाम के थ्रू नहीं है, इसमें डायरेक्ट इंटरव्यू है, नेट जेआरएफ या इससे इक्विवेलेंट कैंडिडेट्स जो हैं वो अप्लाई कर सकते हैं। फिर अगली यूनिवर्सिटी है लखनऊ यूनिवर्सिटी, ये उत्तर प्रदेश की स्टेट गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी, अच्छी खासी यूनिवर्सिटी है। इसमें एक, एक जनवरी को एप्लीकेशन स्टार्ट हुआ था, 956 सीट है 39 सब्जेक्ट्स में। इसमें इक्कीस सौ रुपये टोटल आपका खर्च होगा एप्लीकेशन में। एंट्रेंस एग्जाम भी होगा, इंटरव्यू भी होगा, इसमें एग्जाम्पशन किसी को नहीं मिलेगा, बल्कि जो नेट जेआरएफ वाले हैं उनको वेटेज मिल जाता है, उन्हें भी एग्जाम देना पड़ता है। लास्ट डेट 10 फरवरी 2024 है, ये बढ़ी हुई लास्ट डेट है, तो आपके पास अभी 3 दिन का समय है, 3-4 दिन का आप आवेदन कर सकते हैं। अगली university Guru Gobind Singh Indraprastha university, ये स्टेट यूनिवर्सिटी दिल्ली की है। इसमें 1 फरवरी को स्टार्ट हुआ था एप्लीकेशन और इसकी जो सीट्स हैं वो दी नहीं गई हैं, 19 सब्जेक्ट्स हैं, सीट बाद में बताई जाएंगी, अभी वेबसाइट पर सीट नहीं बताया गया है। एप्लीकेशन फ़ी लगभग 2000 के आसपास होगी, क्लियर नहीं था इसलिए यहाँ पर लिखा नहीं गया है। डेट ऑफ एग्जामिनेशन सत्ताईस मा-, 27 अप्रैल से 14 मई तक रहेगा और एंट्रेंस एग्जाम इंटरव्यू के थ्रू होगा। यहाँ पर एग्जाम्पशन शायद अवेलेबल नहीं है, लेकिन फिर भी देख लीजिएगा, शायद फेलोशिप वाले एग्जाम हो सकते हैं। लास्ट डेट है 31 मार्च 2024, ठीक। अब हम आई आई टीज़ की बात करते हैं। हमने 8 यूनिवर्सिटी पूरी आपको बता दी यहाँ तक, अब एक्स्ट्रा कुछ है उसे भी देख लीजिए। आई आई टी गांधीनगर गुजरात से एप्लीकेशन है और इसकी लास्ट डेट है 20 मार्च तक। और अगली university institute of life science Orissa का है, इसकी लास्ट डेट है यहाँ पर 13 फरवरी 2024 तक, ठीक है। तो इस तरह से आपको हम कुल 10 एप्लीकेशन बता दिए इस वीडियो में। तो ये सारे एप्लीकेशन आपके काम के थे। bhartidasan university का वेबसाइट का लिंक और, और हमारी मेन वेबसाइट का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप चेक कर लीजिएगा। Thank you so much for watching. Papers के लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं।